शिवसेना का नाम और चुनाव चिन्ह तो गया शिंदे के पास में। अब उद्धव ठाकरे की किन खास चीजों पर एकनाथ शिंदे की नजर है? क्या शिवसेना भवन और मुखपत्र Saamana पर भी कब्जा कर लेंगे शिंदे? क्या ठाकरे की पूरी राजनीति को खत्म करना चाहते हैं उनके ही पुराने साथी एकनाथ शिंदे? इन सारे सियासी घटनाक्रमों के बाद कयास लगाए जा रहे हैं कि एकनाथ शिंदे गुट अब शिवसेना भवन और मुखपत्र Saamana पर भी दावेदारी कर सकते हैं। हालांकि अभी ये कहा गया है शिंदे गुट की तरफ से कि हम शिवसेना भवन पर कोई दावेदारी नहीं करेंगे। इस तरह की खबरें आ रही हैं, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये खबरें आ रही हैं। दूसरी बात यह कि Saamana में तो क्योंकि संपादकीय या अन्य चीज़ें, अधिकार, अखबार एकदम अलग चीज़ होती है, मुखपत्र होता है, पार्टी की आवाज़ होता है, लेकिन उसके एडिटर कौन हैं, किसको प्रिंट लाइन मिली हुई है, किसके नाम पर, ये सारे बहुत तकनीकी पहलू होते हैं। और निश्चित तौर पर इसमें उद्धव ठाकरे, संजय राउत जो हैं वो महत्वपूर्ण भूमिका में दिखाई देंगे। तो Saamana और शिवसेना भवन ये तो हाथ से नहीं जाएंगे ऐसा लग रहा है, लेकिन क्योंकि ये शिवसेना की पहचान है, ऐसे में क्या एकनाथ शिंदे इनको छोड़ देंगे? बेशक अभी छोड़ दें, लेकिन बाद में। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने उद्धव ठाकरे से न केवल सत्ता ली, बल्कि उनके पिता बाला साहब ठाकरे की पार्टी शिवसेना और उसका चुनाव चिन्ह भी छीन लिया। चुनाव आयोग के इस फैसले के बाद माना जा रहा है कि एकनाथ शिंदे ठाकरे परिवार से दादर स्थित शिवसेना भवन भी छीन सकते हैं। लेकिन सीएम शिंदे ने रत्नागिरी के दापोली में स्थिति साफ की और कहा कि हम ऐसा नहीं करने जा रहे हैं। भले ही लोग इसे एकनाथ शिंदे की दरियादिली मान रहे हों, लेकिन असल में अब वो ठाकरे परिवार की सबसे बड़ी ताकत पर हमला करेंगे, ऐसा भी कुछ विश्लेषक मानते हैं। इसको आसानी से नहीं छोड़ा जा सकता, शिवसेना की पहचान है ये। अभी भी लोग अगर कनेक्ट होते हैं तो इससे कनेक्ट होते हैं। uddhav thackeray की राजनीति पूरी तरह से खत्म हो जाए और राजनीति में ये परिवार दोबारा न पनप पाए, या कम से कम उद्धव ठाकरे का परिवार, या फिर वो अपना अलग से कोई संगठन बनाकर काम करे जैसे राज ठाकरे ने किया। लेकिन उद्धव ठाकरे में क्या वो बात है? क्या संजय राउत और वो दोनों ज़मीन पर उस तरह की राजनीति कर पाएंगे? अगर ये शिवसेना का नाम नहीं है उनके पास में और ये पहचान नहीं है तो उनकी राजनीति बहुत मुश्किल हो जाएगी आने वाले समय में, क्योंकि वो राज ठाकरे नहीं है। अब ऐसा लगता है कि उद्धव ठाकरे के पास राजनीति में खोने के लिए कुछ बचा भी नहीं है। कहा जाता है कि उनके पास अब तो कम से कम तीन चीजें ही बची हैं, जो उनका विधायक बेटा आदित्य ठाकरे हैं, उनके करीबी मित्र और राज्यसभा सांसद संजय राउत हैं, इसके अलावा Saamana अखबार जो शिवसेना का मुखपत्र अभी तक कहा जाता है। क्या अब शिवसेना की संपत्तियां भी शिंदे की होंगी? और सबसे बड़ी बात, ऑफिशियल न्यूज़पेपर या मुखपत्र जिसको पार्टी का कहते हैं उसका क्या होगा? Saamana जाएगा शिंदे के पास? अभी तो ऐसी कोई बात नहीं हुई है, लेकिन निश्चित तौर पर शिंदे गुट, क्योंकि अब शिवसेना के असली हकदार हैं, पार्टी का नाम उनके पास में है, चुनाव आयोग की तरफ से उनको हरी झंडी मिल गई है, चुनाव चिन्ह उनको मिल गया है, तो वो पार्टी के मुखपत्र पर भी दावेदारी ठोक सकते हैं। चुनाव आयोग ने एकनाथ शिंदे की शिवसेना को असली मान लिया है, फिर सब कुछ उनका ही समझा जाना चाहिए, इस तरह की बातें भी सामने आ रही हैं। मसलन शिवसेना की संपत्तियां भी शिंदे के हिस्से की हुई, कम से कम तब तक जब तक वो शिवसेना के नेता बने रहते हैं। Saamana पर मालिकाना हक की स्थिति क्या है वो भी समझ लीजिए। अगर एकनाथ शिंदे ये भी दावा करते हैं कि Saamana तो शिवसेना का मुखपत्र है, कोई स्वतंत्र प्रॉपर्टी नहीं है, तो भी उद्धव ठाकरे के हाथ से निकल सकता है। हालांकि जैसा मैंने आपको बताया कि अखबार को लेकर कुछ अलग नियम कायदे होते हैं, रजिस्ट्रार कार्यालय में किसके नाम पर ये रजिस्टर्ड है, पार्टी से सीधा इसका जुड़ाव है या फिर किसी इंडिविजुअल के नाम पर है, बाला साहब के नाम पर है, उद्धव ठाकरे के नाम पर है, संपादक कौन है, संजय राउत हैं, इनका कॉल क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लोगों के रजिस्ट्रेशन की क्या स्थिति है, जैसी बहुत सारी बातें हैं, कॉपीराइट किसके पास में, इन सारी स्थितियों के बाद में ये स्पष्ट हो पाएगा कि Saamana किसके पास रहेगा। देखिए, Saamana पर अभी तक कोई दावेदारी नहीं हुई है, उस पर बेधड़क लिखते रहे हैं संजय राउत और उद्धव ठाकरे, संपादक की भूमिका में भी अभी वही दिखते हैं। तो कुल मिलाकर अभी Saamana जो है वो उद्धव के पास में है, लेकिन क्योंकि जैसा मैं बार बार कह रहा हूं शिवसेना की पहचान है Saamana, तो इसको शिंदे छोड़ेंगे तो नहीं आसानी से। नाम निशान मिलने के बाद भी शिवसेना भवन पर दावा नहीं कर पाएंगे एकनाथ शिंदे, ये भी एक पहलू है। मुंबई के दादर स्थित शिवसेना भवन का स्वामित्व शिवाई ट्रस्ट के पास में है, जिसे ठाकरे परिवार द्वारा नियंत्रित किया जाता है। ये पार्टी के नाम पर नहीं है। इससे पहले भी उद्धव ठाकरे ने कहा था कि शिंदे गुट के पास शिवसेना भवन पर दावा करने का कोई मौका नहीं है। शिवसेना बनाने के 8 साल बाद यानी 1974 में बाल ठाकरे द्वारा शिवसेना भवन की स्थापना की गई थी। शिवसेना की शाखाओं पर भी शिंदे की नजर है। शिवसेना की शाखाओं को पार्टी का आधार और रीढ़ माना जाता है। जब तक शाखाएं हैं, ठाकरे परिवार महाराष्ट्र की राजनीति में कभी भी वापसी कर सकता है। ऐसे में पर्यवेक्षकों का मानना है कि शिंदे गुट की नजर अब इसी पर है। वो धीरे धीरे चरणबद्ध तरीके से शाखाओं पर कब्जा कर सकती है। बीते शुक्रवार को रत्नागिरी के दापोली में स्थानीय शाखा पर नियंत्रण को लेकर दोनों गुटों के बीच झड़प हुई थी। उधर उद्धव गुट के नेताओं का कहना है कि शाखा नेटवर्क उनके साथ है और वो कहीं नहीं जाएगा। संजय राउत का दावा है कि शिवसेना भवन और हमारी शाखा को शिंदे गुट नहीं छीन सकता। शिवसेना की मुंबई में 227 और मुंबई महानगर क्षेत्र में 500 शाखाएं हैं। इसमें एकनाथ शिंदे का गढ़ ठाणे भी शामिल है। हालांकि ज्यादातर शाखाएं शाखा प्रमुख, स्थानीय नेता और ट्रस्ट द्वारा संचालित होती हैं। किसी भी शाखा का संचालन सीधे तौर पर शिवसेना के द्वारा नहीं किया जाता है। शिंदे गुट का कहना है कि उन्हें उम्मीद है कि शाखा प्रमुख वास्तविक शिवसेना के साथ आएंगे। हालांकि दूसरी तरफ संजय राउत ने दावा किया है कि शिवसेना भवन और हमारी शाखा को शिंदे गुट नहीं छीन सकता। शिवसैनिक पहले की तरह वहां बैठेंगे और शाखा चलाएंगे। आइए अब हम आपको बताते हैं कि शिंदे गुट को किस आधार पर पार्टी का नाम और चुनाव चिन्ह दिया गया है। चुनाव आयोग ने अपने आदेश में कहा कि आयोग ने पाया है कि शिंदे गुट के पास 40 विधायकों का समर्थन है। इसके साथ ही शिंदे गुट ने पार्टी के कुल 47,82,440 वोट में से 36,57,327 वोट का समर्थन हासिल किया। कुल संख्या का करीब 76% है। उद्धव गुट के पास कुल 55 में से 15 विधायकों का साथ है। 11,25,113 वोटों का समर्थन है। संख्या बल में ज्यादा समर्थन के आधार पर शिंदे गुट को शिवसेना का नाम और चुनाव निशान दिया गया। शिवसेना छिनने के बाद उद्धव ठाकरे ने अपने समर्थकों से कहा कि गली गली में जाकर लोगों को बताइए कि पार्टी का चुनाव चिन्ह तीर कमान चोरी हो गया है। सीएम एकनाथ शिंदे पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि चोर को सबक सिखाने की जरूरत है, वो पकड़ा गया है। मैं चोर को तीर कमान लेकर मैदान में आने की चुनौती देता हूं और हम एक जलती हुई मशाल से उसका मुकाबला करेंगे।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।